नमस्कार दोस्तों, आपके चैनल में आप सबका स्वागत करती हूँ। आप सबको हैप्पी विंटर। अभी ठंडियाँ शुरू हो चुकी है, मार्केट में बहुत सारा सब्जियाँ आना स्टार्ट हो चुकी है। उसमें से एक सब्जी है हमारी प्यारी सी phool gobhi, जो सबको, लगभग सबको पसंद है हमारी phool gobhi. इसकी बनाने की तरीका बहुत है। एक रेसिपी मैं आज बता रही हूँ, बहुत सिंपल है, बहुत आसान है। सिंपल तरीके से मैंने बनाने की कोशिश की है, तो आइए देख लेते हैं। बहुत सिंपल है, देख लीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएंगे। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, एक प्यारी सी कमेंट कर दीजिएगा, आपको पसंद आए कि नहीं आए कर दीजिएगा कमेंट। और अपनी प्यारी सी फैमिली, प्यारी सी फ्रेंड, प्यारी सी रिश्तेदारों के संग हमारी वीडियो ज़रूर शेयर करिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं।
हमने देखिए कढ़ाई रख दिया, उसमें रख दिया हमने तेल। तेल हमारी चार से पाँच चम्मच है। अब रख देंगे इसमें फोड़न। फोड़न में हमारी सौंफ, जीरा और काले जीरा और अजवाइन, राई, मेथी के दाने, सब चीज़ों को थोड़ा थोड़ा लेके हम एक मिक्स मिक्स फोड़न बना ले, उसको हमने डाल दिए। अब डाल देंगे इसमें तेज़पत्ता। अब डाल दिए इसमें गोभी आलू जो हमने पहले से काट करके रखे थे, अब डाल देते हैं और इसको थोड़ी देर चला लेंगे हम। फोड़न आप सिर्फ जीरा का भी डाल सकते हो या फिर सौंफ जीरा का मिक्स कर सकते हो, या फिर सारे मसाला को थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करके एक फोड़न डालिएगा, उस खुशबू बहुत अच्छे आते हैं। अब देखिए दोस्तों, हमारी गोभी जो है आ, मतलब पकने शुरू हो चुके हैं। अब रख देंगे इसमें नमक, स्वाद अनुसार नमक रखेंगे इसमें। अब इसको चलाते रहेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रहेंगे और इसको ढक देंगे और बीच बीच में हम चलाते रहेंगे। अब रख देंगे इसमें हल्दी पाउडर। रखने के बाद हमने इसको ढक दिए और बीच बीच में चलाते रहेंगे। तो देखिए दोस्तों, हमने हल्का सा सॉफ्ट कर लिए हमारी गोभी और आलू को, हमने कढ़ाई से निकाल दिए। अब डाल देंगे इसमें गरम मसाला। तो दो लौंग है और गोल मिर्ची है चार से पाँच और एक हरी इलायची। तो हम इसको भून लेंगे। अब डाल देंगे इसमें मसाला जो हमने पहले से रेडी करके रखे थे। इसमें है अदरक एक इंची और आधा चम्मच हमारी जीरा है और तीन से चार हमारी हरी मिर्च है। इस तीनों चीज़ों को हमने पेस्ट कर लिए थे और उसके बाद हमने रखा है इसमें हल्दी powder, Kashmiri red chilli powder और धनिया powder. Kashmiri red chilli powder चाहे तो आप स्किप कर सकते हो, लेकिन डालने से थोड़ा सा कलर अच्छा आता है, इसलिए डाला हमने। तो देखिए हमने मसाला को भून लेंगे और इसमें डाल देंगे एक हरी मिर्च। चाहे तो आप स्किप कर सकते हो, लेकिन आपको अगर पसंद है तो आप इसमें डाल सकते हो और बहुत कम समय में बन जाते हैं। और देखिए अब हम डाल देते हैं इसमें एक काटी हुई टमाटर, हरी मिर्च इसके बाद जाएगा I think.
शायद मैं भूल चुकी हूँ। तो देखिए दोस्तों, अब डाल देंगे इसमें हम हरी मिर्च। अब डाल दिए ये वाला हरी मिर्च, ऐसे कोई भी सब्ज़ी में बना के ऐसे एक हरी मिर्च डाल के रखिएगा, और जिसको हरी मिर्च पसंद है उसको बहुत पसंद आएंगे खाने में। अब डाल देते हैं इसमें नमक स्वाद अनुसार, मतलब मसाला के अनुसार हम डाले हैं नमक, और डाल दिए थोड़ा सा पानी, क्योंकि हमारी मसाला जो है जल ना जाए इसलिए। और नमक हमने इसलिए डाला है टमाटर हमारी जल्दी से सॉफ्ट हो जाए इसलिए। और धीमी आंच में हम इसको पका लेंगे। तो देखिए दोस्तों, हमारी लगभग मसाला जो है रेडी हो चुके हैं। तो आपको देख के ही लगा लग रहा है हमारी मसाला रेडी हो चुके हैं। अब डाल देंगे इसमें गोभी और आलू जो हमने पहले से ही फ्राई करके रखे थे। हल्का सा हमने फ्राई किया था और मसाला में डालने के बाद थोड़ी देर और हम इसको पका लेंगे। सारे चीज़ों को मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसको थोड़ी देर ढक के पका लेंगे। अभी ठंड का मौसम है तो बहुत सारे हरे हरे सब्जी आना आने स्टार्ट हो चुके हैं। तो प्लीज़ आप अपने घर में ऐसी सब्जी बना के खाइएगा, आपको बहुत पसंद आएंगे। तो हमने देखिए एक कटोरी में थोड़ा सा सूखा सब्जी हमने निकाल दिए। इसमें दाल डालने से पहले हमने देखिए पहले से कुकर में मसूर की दाल बॉयल करके रखा थी। मसूर की दाल में हमने हल्दी और नमक डाल के बॉयल किए थे। तो हमने देखिए उस सब्जी में हमने डाल दिए। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी, कुकर को धो के डाल देंगे। पानी के बदले में हमने यहाँ पे डाले हैं मसूर की दाल बॉयल करी हुई। इसके बदले में आप मूंग दाल भी डाल सकते हो। इस दाल को सब्जी में डालने के वजह से हमारी सब्जी की टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो प्लीज़ आप अपने घर में ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएंगे। और आप ऐसे बना के खाते हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा मुझे आप कैसे बनाते हो, तो मैं भी अपने घर में ट्राई ज़रूर करूँगी। तो प्लीज़ आप अपने घर में बनाइए। तो देखिए दोस्तों, हमारी सब्जी में पहला बॉयल आ चुके हैं। अब हम इसको धीमी आंच कर देंगे। धीमी आंच में थोड़ी देर पका लेंगे। तो हम इस टाइम थोड़ा सा चेक करें हमारी सब्जी में नमक सही है कि नहीं। तो सब्जी में हमारी नमक सही था। आ, तो इस टाइम हम चेक कर, आप चेक कर लीजिएगा, उसके बाद नमक आ, अगर ज़रूरत पड़े तो डाल दीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, हमने डाल दिए हरे धनिया के पत्ते और गरम मसाला और घी। डालने के बाद थोड़ी देर मतलब चला लेंगे, उसके बाद गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। चाहे तो आप यहाँ पे मैगी मसाला डाल सकते हो, सब्जी वाला मसाला डाल सकते हो। देखिए दोस्तों, हमारी सब्जी कितना टेस्टी लग रही है देखने में, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी थी। तो प्लीज़ आप अपने घर में बनाइए, खाइए और अपनी अनुभव हमारे संग शेयर ज़रूर करिएगा। तो आप प्लीज़ बताइएगा आपके लिए मैं कैसी रेसिपी लेके आऊँ, तो प्लीज़ बताइएगा। तो फिर मिलेंगे एक नया कोई वीडियो के संग, तब तक के लिए बाय बाय, श्री राधे, जय श्री कृष्णा।